अमेरिका में 40 के दशक में शॉपिंग मॉल बन गए थे और वहाँ के मनोवैज्ञानिकों ने वहाँ के व्यवसायियों को समझाया कि जब कोई आदमी दुकान पर, परचून की दुकान पर कुछ खरीदने के लिए जाता है तो उसको या तो लिस्ट बना के ले जानी पड़ती है या उसको याद करने का एक स्ट्रेस होता है दिमाग में। अगर तुम लोग अपनी सेल बढ़ाना चाहते हो, अपने व्यवसाय को बढ़ाना चाहते हो, तो ऐसा क्यों नहीं करते कि लोगों को चुनने की आज़ादी दे दो। यानी ऐसा डिपार्टमेंटल स्टोर बड़े साइज का बनाओ कि आदमी कोई लिस्ट बना के न लेके आए, उसको सोचने की भी ज़रूरत न पड़े, चीज़ें उसके आंख के सामने उपस्थित हो, वो हाथ बढ़ाए और अपने बकेट में डाल ले, और इसके अच्छे परिणाम आए। यानी जब हमें चुनने की आज़ादी होती है तो हमें अगर दो सामान की ज़रूरत है तो हम बहुत आसानी से चार चीज़ें ले लेते हैं। अगर दही का दो पैकेट चाहिए, हम डिपार्टमेंटल स्टोर में या शॉपिंग मॉल में जाते हैं, ग्रॉसरी स्टोर में जाते हैं, तो दो तीन सामान ज़्यादा हम चुन लेते हैं। तो अमेरिका जो आज साढ़े तीन सौ साल पुराना देश है, हम दस हज़ार साल पुराने देश हैं, ये इतनी बड़ी उपलब्धि नहीं है जिस पे हमें बहुत गौरवान्वित महसूस करना चाहिए। हम वो काम कर रहे हैं जो हमसे सौ डेढ़ सौ साल पहले जो विकसित देश हैं वो कर चुके हैं, उसके बाद वहाँ से हम सीख के आए हैं, हम नकल कर रहे हैं।